हाय व्हाट्सअप एवरीवन, मैं हूं रिमता and welcome back to my YouTube channel. दोस्तों आज मैं एक्सप्लेन करूंगी korean horror movie the Labyrinth को, जो कि आई थी 2021 में। आईएमडीबी पे इसकी रेटिंग 5.4 की है। दोस्तों आज मैं आपको इस मूवी की सही एंडिंग बताऊंगी जिसे गलत इंटरप्रेट किया गया है, तो एक्सप्लेनेशन को एंड तक जरूर देखिएगा और इसमें आपको हिंदू धर्म का भी रेफरेंस मिलेगा जो कि इस मूवी को काफी इंटरेस्टिंग बनाता है। So without wasting any time let's get into the horror coaster ride of this movie. कहानी शुरू होती है और हम एक लड़के को देखते हैं जिसका नाम है ली Hee Min, जिसे हम मिन करके बुलाएंगे। मिन एक exorcist सक्सेसर है जिसे अपनी एबिलिटी के बारे में पता नहीं है। हम देखते हैं कि वो स्कूल के लिए लेट हो जाता है, तभी उसकी मुलाकात जिमिन से होती है जो कि अनस्किल्ड है और exorcist बनने वाली है। यहीं पे हम एक और लड़की को देखते हैं और इस लड़की का नाम है जी ह्यून और ये दोनों एक ही क्लास में पढ़ते हैं। अब मिन का टीचर मिन को क्लास से मिलवाता है और यहाँ मिन सोयोंग को पहली बार देखता है। तभी मिन देखता है कि खिड़की से कुछ बाल अंदर आके सोयोंग पे अटैक करने की कोशिश करते हैं, इसीलिए वो उसे बचाने के लिए जाता है। यहाँ हम समझ जाते हैं कि मिन के पास भूत देखने की एबिलिटी है। अब हम देखते हैं कि जी ह्यून लंच लेके जा रही होती है। जब हम एक बुली ग्रुप में दे नाम के एक लड़के को देखते हैं जो जी ह्यून को बुली करता है, तभी सोयोंग आके दे को रोकती है। सोयोंग की बहन ही दे की गर्लफ्रेंड है। ये कहने के बाद सोयोंग जी ह्यून को अपने साथ ले जाती है और मिन देखता है कि सोयोंग ने अपनी डायरी वहीं छोड़ दी है। अब सीन मार्केट में चल रही एक औरत पे शिफ्ट होता है जो कि चिकन शॉप पे रुकती है। यहाँ हमें पता लगता है कि औरत शमन है, जिसपे वो दुकानदार कहता है कि वो शमन्स को चिकन नहीं बेचता और बीच बाजार उस औरत को भला बुरा कहता है। और ये सब वहीं खड़ी दो औरतें सुन रही थी। इतना सब होने के बाद शमन गुस्से में चली जाती है और हम देखते हैं कि उस दुकानदार की नसें लाल होने लगती हैं और उसके मुंह से एक बड़ा मेंढक निकलता है। ये देखकर दुकानदार भौचक्का रह जाता है। इसके बाद हम देखते हैं कि मिन सोयोंग की डायरी देख रहा होता है और हम फोटो में देखते हैं कि सोयोंग की बहन का फेस स्क्रैच किया होता है। तभी वो फोटो उड़ जाती है और मिन उसे लेने के लिए उसके पीछे जाता है। तब उसे एक आवाज़ सुनाई देती है और वो साइंस लैब की तरफ जाता है। तभी वहाँ जेमिन आ जाती है और हेमिन से पूछती है कि तुम भूत देख सकते हो, क्योंकि जिमिन को भी स्पिरिट्स का एहसास होता है, लेकिन मिन मना कर देता है। इसके बाद देख के बुली ग्रुप को दिखाया जाता है जब जुन जी ह्यून पे चिल्ला रहा होता है, वो जी ह्यून को फोर्स करता है कि वो शाम को उससे आके मिले। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि जुन के पास एक लड़की के बुली होने की रिकॉर्डिंग थी, जिसे देखकर ये लोग जुन को उस रिकॉर्डिंग को डिलीट करने के लिए कहते हैं। अब हम देखते हैं कि वही दो औरतें जो मार्केट में शमन को देख रही थी, वो शमन के घर रीडिंग के लिए आती हैं, लेकिन शमन उनसे कहती है कि अब वो रीडिंग नहीं करती और उन्हें वहाँ से जाने के लिए कहती है। तभी वहाँ बौद्ध धर्म के एक शमन आते हैं जो सोल्स को आफ्टर लाइफ में भेजते हैं और इनका नाम है मोयोंग। मोयोंग को देख के शमन डर जाती है और अपने घर में चली जाती है, मानो मोयोंग उस शमन के लिए खतरा हो।
इसके बाद हम जीमिन की आंट को देखते हैं जिनका नाम है सू, जो योंडो स्कूल की प्रिंसिपल है। यहाँ सू जीमिन को बताती हैं कि मोयुंग ने वो श्राइन ढूंढ लिया है और आज पूर्णिमा है और उन्हें आज ही उसे पकड़ना होगा, और अगर इन लोगों ने आज उसे नहीं पकड़ा तो वो उसे कभी नहीं पकड़ पाएंगे। इन दोनों की बातों से हमें पता लगता है कि मिन मुयुंग का उत्तराधिकारी है। मिन एक शमन फैमिली से है जिसकी फैमिली सालों से शमन थी, लेकिन मिन जैसे पावरफुल exorcist को इविल गॉड पोजेस कर सकता है। इसीलिए सू जीमिन से कहती हैं कि वो मिन पे नजर रखे ताकि मिन उस ट्रैप को ना तोड़े जो सू और मुयुंग ने स्कूल में बनाया है। यहाँ सू जीमिन को एक पवित्र छड़ी देती है जिस पे मंत्र लिखे होते हैं। अब हम सोयुंग को अपनी बहन के पास हॉस्पिटल में बैठा देखते हैं। सोयुंग की बहन है हाना। हाना ने खुद को मारने की कोशिश की थी। सोयुंग जानना चाहती है कि आखिर उस रात क्या हुआ, लेकिन सोयुंग को अभी भी कुछ नहीं पता है। इसके बाद हम देखते हैं कि मिन सोयुंग की डायरी पढ़ रहा होता है। जब वो एक पेज को खोलने की कोशिश करता है तभी उसकी खिड़की से एक कौवा टकरा के मर जाता है और मिन आसमान में आज की रात कई कौवों को उड़ता देखता है। इधर स्कूल में जी ह्यून अपनी दोस्त सुंग के साथ क्लासरूम में जुन का वेट कर रही थी, लेकिन जुन ने जी ह्यून को अपने ग्रुप की जगह बुलाया था और ये लोग जी ह्यून का वहीं वेट करते हैं। इसके बाद सीन सू पे शिफ्ट होता है जो मुयोंग से मिलने आई थी। वो मुयोंग को एक फोटो देती है। ये फोटो उस लड़की की थी जो हाल ही में स्कूल में जल के मर गई थी, लेकिन पुलिस आग का पता नहीं लगा पाई थी। और यहाँ हमें पता लगता है कि उस लड़की की माँ एक शमन है। यहाँ आप समझ ही गए होंगे कि ये वही शमन है जिसे हमने मार्केट में देखा था। मुयोंग और सू ने स्कूल में कुछ एलिमेंट से घेरा बनाया था, जैसे fire, air, water, earth and sky, जिसमें से आग का घेरा टूट गया है। और यहाँ हमें पास्ट की कहानी पता लगती है कि सू के ग्रैंडफादर जो बुद्धिस्ट exorcist थे, उन्होंने उस जगह मंदिर के बजाय स्कूल बनवाया था, क्योंकि उन्हें लगता था कि बच्चों की सोल प्योर होती है, इसलिए इविल फोर्सेस प्योर सोल में बदल जाएंगी। लेकिन ऐसा नहीं हुआ, क्योंकि वहाँ बच्चे बुली किए जाते हैं और इन सब से उनमें नफरत भर जाती है, क्योंकि उनके इन्हीं इमोशंस और थॉट्स का फायदा उठाने इविल फोर्सेस इस दुनिया में कभी भी अपने प्योर इविल फॉर्म में आ सकती हैं। इसीलिए उन्हें वो श्राइन ढूंढना होगा जहाँ शमन पूजा करती है और उसे खत्म करना होगा सुबह होने से पहले, क्योंकि पांच एलिमेंट से बने घेरे में दो एलिमेंट्स का स्पेल खत्म हो चुका है। इधर सोयोंग देखती है कि उसकी डायरी गायब है, जिसके बाद हम मिन को स्कूल के अंदर जाता देखते हैं, जिससे अर्थ ट्रैप टूट जाता है। मिन वो डायरी वापस करने आया था और जिमिन ये बात सू को बताती है, क्योंकि उसे एहसास हो जाता है जिमिन को अभी तक ये नहीं पता है कि स्कूल में कोई इंसान है या फिर कोई घोस्ट, जिस पे सू जिमिन को कुछ ना करने के लिए कहती है और तभी फोन कट हो जाता है। और इधर मुयोंग कहते हैं कि उस शमन ने अपनी बेटी की आत्मा के बजाय कुछ और भी समन किया है। इधर जिमिन सीसीटीवी के थ्रू देखती है कि सोयोंग वापस स्कूल में अपनी डायरी ढूंढने आई थी और जिमिन भी स्कूल के लिए निकल जाती है। मिन जब स्कूल के अंदर जाता है तो मिन को वहाँ स्कूल का गार्ड दिखता है, जो कि स्कूल का गार्ड नहीं बल्कि शैतान था।
और वो मिन पे हमला करता है और मिन अपनी जान बचा के वहाँ से भागता है और खुद को एक रूम में बंद कर लेता है। इधर हम बुली ग्रुप को नशे की हालत में धुत पड़ा देखते हैं। उस ग्रुप का लीडर जी ही उनको फोन करने की कोशिश करता है, लेकिन फोन नहीं मिलता। तभी उस ग्रुप का लीडर देखता है कि असल में वो लोग साइंस लैब में थे, जहां वो लड़की जल के मर गई थी और ये सब यहीं बैठ के ड्रिंक कर रहे थे और ये लोग बाहर जाने की कोशिश करते हैं, लेकिन ये लोग दरवाजे के पार नहीं जा पा रहे थे। इधर मूयुंग और सू उस शमन के घर पहुंच गए थे और घर के दूसरी तरफ से हम शमन को भागता देखते हैं। तभी एक ईविल स्पिरिट सू पे हमला कर देती है और मूयुंग उस ईविल स्पिरिट से सू को आजाद करवाते हैं और सू को बताते हैं कि ये वही ईविल स्पिरिट है जिसे शमन सर्व कर रही थी। और इधर शमन मूयुंग के ड्राइवर के सर पे वार कर देती है और कार लेके भाग जाती है। मूयुंग का ड्राइवर ये बात उन्हें बताता है। तब मूयुंग बताते हैं कि शमन अब उस ईविल स्पिरिट को सर्व नहीं कर रही है और अब वो अपनी बेटी की आत्मा को बुलाएगी। तभी मूयुंग के ड्राइवर को वो श्राइन दिखता है जहाँ शमन जादू किया करती है। इधर साइंस लैब में हम देखते हैं कि जुन अपने ग्रुप के लोगों पे हंसता है। ये देखकर दे उसे बुरी तरह मारता है। अब ये लोग जुन को हॉस्पिटल ले जाने की कोशिश करते हैं और हम देखते हैं कि जुन के मुंह से लगातार खून निकलता जा रहा था। ये देखकर उसके ग्रुप के लोग वहां से निकलने की कोशिश करते हैं। इधर मोयुंग उस जगह को देखते हैं जहां शमन जादू किया करती थी और इन्हें वहां कुछ डॉल्स रखी हुई मिलती हैं। तब मोयुंग बताते हैं कि दरअसल ये कोई समनिंग रिचुअल नहीं है। इस रिचुअल से किसी मरे हुए को जिंदा किया जा सकता है, किसी दूसरे को मारकर। और अब शमन अपनी बेटी को वापस लाने के लिए दूसरे बच्चों की जान लेने वाली है। मोयुंग सू से कहते हैं कि स्कूल में बच्चे खतरे में हैं और सू स्कूल के लिए निकल जाती है। और अब मोयुंग रिचुअल स्टार्ट करते हैं और इधर साइंस लैब में वो डोर किसी तरह खुल जाता है और ये लोग बाहर भाग जाते हैं क्योंकि जुन मर गया था, इसलिए शमन के घर में रखी डॉल जल जाती है और जैसे जैसे इनमें से कोई मरता जाएगा वो डॉल जलती जाएंगी। अब मिन उस रूम से किसी तरह बाहर आता है जब वो अपने पीछे एक लड़की को खड़ा पाता है और वो मिन पे हमला कर देती है और मिन अपनी जान बचा के भागता है। तभी रास्ते में उसे जी ह्यून और उसकी दोस्त मिलती है। जी ह्यून की दोस्त मिन से डक्ट के थ्रू दूसरी तरफ जाके डोर खोलने के लिए कहती है और मिन ऐसा ही करता है। इधर हम वापस बुली ग्रुप के बच्चों को देखते हैं जो बाहर जाने की कोशिश करते हैं और ये लोग उस लॉक को खोल नहीं पा रहे थे। तभी उनके ग्रुप की लड़की अपने ग्रुप के एक लड़के को लेके वॉशरूम चली जाती है। इधर वॉशरूम में उस लड़की को कुछ आवाज सुनाई पड़ती है। उसे लगता है कि बाहर खड़ा लड़का उसके साथ मजाक कर रहा है और तभी वो ईविल इस लड़की को हॉन्ट करता है और इसकी चीख बाहर बैठे इसके ग्रुप के लोग सुनते हैं और अंदर वॉशरूम में आके इस लड़की को ढूंढने लगते हैं। जब उन्हें उस लड़की का कटा हुआ सर टॉयलेट में पड़ा हुआ मिलता है, जिसे देखकर ये लोग वहाँ से डर के मारे भाग जाते हैं। इधर जेमिन सोयुंग को ढूंढ रही होती है। जब हम ऊपर दीवार पे किसी को चलता हुआ देखते हैं, इसके बाद हम मिन को देखते हैं जो कि वेंट के थ्रू दूसरी तरफ पहुंच जाता है और तभी उसे वही गार्ड आता हुआ दिखता है जो उसे पहले दिखा था। और तभी जेह्यून आके मिन को अपने साथ ले जाती है और ये दोनों एक रूम में जाके अपने आप को बंद कर लेते हैं, लेकिन गार्ड को ये लोग नहीं मिलते, इसलिए गार्ड वहाँ से चला जाता है। मिन जी ह्यून को बताता है कि उसने गार्ड की आंखें काली देखी थी। इधर बुली ग्रुप के बच्चे अभी भी बाहर निकलने की कोशिश करते हैं, तभी वो कई सारे पेड़ की डालों को आता देखते हैं जो उनके लीडर को पकड़ लेती है और उसे वहीं मार डालती है। और इधर शमन के घर पे वो इविल स्पिरिट मोयुंग पे हमला कर रही होती है, जिसकी वजह से मोयुंग के मुंह से खून निकलने लगता है और अब एक और डॉल जल जाती है। और इधर हम देखते हैं कि वो पेड़ की डाल दे को भी मार डालती है और इस बुली ग्रुप में सिर्फ एक ही लड़का बचा था और तभी दरवाजा खुल जाता है और वो लड़का बाहर भाग जाता है। इधर मिन जी ह्यून से साथ चलने के लिए कहता है, लेकिन जी ह्यून मना कर देती है। अब मिन अपने रास्ते चला जाता है जब उसे जी मिन रास्ते में मिलती है और जी मिन समझ जाती है कि मिन की वजह से ही वो घेरा टूटा था। अब वो मिन से पूछती है कि उसे स्कूल में कोई मिला था। जब मिन बताता है कि उसने सिक्योरिटी गार्ड को देखा था, जिसके बाद उसे जी ह्यून मिली थी, तब जी मिन पूछती है कि क्या सोयोंग के अलावा भी वहाँ कोई है। तब मिन बताता है कि जी ह्यून की फ्रेंड सॉन्ग भी स्कूल में है। और यहाँ आता है एक ट्विस्ट, जब हमें पता चलता है कि सॉन्ग ही वो लड़की है जो साइंस लैब में जल के मर गई थी। अब ये लोग सोयोंग को ढूंढने जा रहे होते हैं जब रास्ते में इन्हें कई सारे ईविल स्पिरिट्स दिखती हैं जो सीधा इन लोगों पे अटैक कर देती हैं। तभी जीमिन वही पवित्र छड़ी निकालती है और उसे जमीन पे मारती है, जिससे वो सारी ईविल स्पिरिट खत्म हो जाती हैं। लेकिन स्कूल में अभी भी कई सारी ईविल स्पिरिट्स थीं। इन्हीं में से एक ईविल स्पिरिट मिन पे हमला करती है और जीमिन उस छड़ी से उसे खत्म कर देती है। अब ये लोग अपनी जान बचा के बाहर भागते हैं और दरवाजा बंद कर देते हैं और उस दरवाजे पे ओम का साइन बना था जिसे ये ईविल स्पिरिट क्रॉस नहीं कर सकती, इसीलिए ये पूरा स्कूल ओम के निशानों से बना हुआ है। इस मूवी में इंडियन स्पिरिचुअल सिंबल को देखना मुझे काफी अच्छा लगा। अब ये लोग सोयोंग को ढूंढना शुरू करते हैं और मिन को सोयोंग ऊपर छत पे खड़ी नजर आती है। मिन उसे बचाने जाता है लेकिन सोयोंग नीचे गिर जाती है और गायब हो जाती है। दरअसल ये ईविल की चाल थी। अब इनको सामने वाली बिल्डिंग में पूल एरिया में लाइट जली हुई दिखती है और पानी का घेरा अभी भी बना हुआ था। और हम देखते हैं कि बुली ग्रुप का लड़का मिन और जिमिन का पीछा करता है, लेकिन वो भी मारा जाता है। अब मिन पूल एरिया पे पहुंचता है और तभी वहाँ सॉन्ग आती है। सॉन्ग कहती है कि वो मिन को जानती है क्योंकि मिन मोयुंग का सक्सेसर है। मिन सॉन्ग से सोयोंग और जी ह्यून के बारे में पूछता है। तब सॉन्ग पूल की तरफ इशारा करती है और तभी सोयोंग पूल में डूब जाती है और मिन उसे बचाने के लिए आगे बढ़ता है। तभी पीछे से जीमिन आती है और उसे रोक लेती है और मिन को बताती है कि सॉन्ग यही चाहती है कि पानी का आखिरी घेरा भी टूट जाए, लेकिन मिन फिर भी पूल में कूद जाता है जिससे पानी का घेरा टूट जाता है। जिसके बाद सॉन्ग जिमिन को हवा में ऊपर लटका देती है और अब स्कूल में सू पहुंच गई थी, लेकिन वो पूल के अंदर नहीं आ पाती हैं क्योंकि दरवाजा बंद हो जाता है। और इधर चमन के घर वो आखिरी डॉल भी जल जाती है। मुयोंग ने अपने आप को सेक्रीफाइस कर दिया था, उनकी पावर्स की वजह से जिमिन बच जाती है और मुयोंग की मौत हो जाती है। अब हम देखते हैं कि मिन पास्ट में चला जाता है और वो सॉन्ग के पास्ट को देखता है, जहाँ स्कूल की लड़कियां सॉन्ग को बुली कर रही होती हैं क्योंकि वो एक शमन की बेटी थी। लेकिन सॉन्ग को अपने माँ के शमन होने से नफरत थी क्योंकि इसी वजह से उसका कोई दोस्त नहीं था। और हम देखते हैं कि सॉन्ग की माँ ने एक ब्रेसलेट उसे पहनाया था ताकि उसे बुरे सपने ना आए।
अब मिन सोयोंग को ढूंढने जाता है जब वो सॉन्ग और सोयोंग की बहन यानी हाना को साथ देखता है, जो सॉन्ग को थैंक यू कह रही थी क्योंकि उसके स्पेल की वजह से दे ने उसे अपने साथ शाम को बाहर चलने के लिए पूछा था। सॉन्ग और हाना दोनों काफी अच्छे दोस्त थे, लेकिन जब ये बात दे की गर्लफ्रेंड को पता चलती है तो वो हाना को पनिशमेंट देने की सोचती है और ये सारी बातें मिन सुन रहा था। जिसके बाद हम देखते हैं कि सॉन्ग हाना को दे की बर्थडे पार्टी में जाने से रोकती है क्योंकि उसने दे की गर्लफ्रेंड को ये कहते सुन लिया था कि वो हाना को पनिशमेंट देने वाली है और उसे बचाने के लिए सॉन्ग वहाँ जाती है। जब बुली ग्रुप के मेंबर्स सॉन्ग को बुली करना शुरू करते हैं, लेकिन सॉन्ग उनसे लगातार पूछती जा रही थी कि उसकी दोस्त आखिर कहाँ है, लेकिन ये लोग उसे कुछ नहीं बताते और उसकी रिकॉर्डिंग करना शुरू कर देते हैं और ये वही रिकॉर्डिंग थी जो जून के मोबाइल में थी। और हम देखते हैं कि हाना ने भी ये सब कुछ देख लिया था और अब ये बुली ग्रुप हाना को पकड़ने के लिए बाहर जाता है और सॉन्ग को वहीं लॉक करके चला जाता है। जिसके बाद हम देखते हैं कि एक ईविल स्पिरिट सॉन्ग पे हमला करने की कोशिश करती है और इसी बीच साइंस लैब में आग लग गई थी, जिसकी वजह से सॉन्ग वहीं जल के मर गई थी। और सॉन्ग की जली हुई डेड बॉडी को देखकर उसकी माँ एकदम टूट गई थी क्योंकि सॉन्ग ही उनकी फैमिली थी। ये देखकर वो हाना पे गुस्सा करती हैं और कहती हैं कि ये सब उसकी वजह से हुआ है। सोयोंग भी पास्ट में चली आई थी और आखिरकार वो सच जान चुकी थी कि आखिर उस रात क्या हुआ। जब मिन उससे वापस प्रेजेंट में चलने को कहता है तब सोयोंग कहती है कि काश उसे ये सच कभी पता नहीं लगता, जिसपे मिन कहता है कि उसकी बहन की कोई गलती नहीं थी। और यहाँ मिन सोयोंग को उसकी डायरी देता है और यहाँ एक और ट्विस्ट आता है जब हमें पता लगता है कि वो डायरी सोयोंग की नहीं बल्कि उसकी बहन हाना की थी। तब मिन उसे बताता है कि उसकी बहन ने सोयोंग को सच इसीलिए नहीं बताया ताकि वो सोयोंग को बचा सके, क्योंकि बुली ग्रुप ने उसे धमकी दी थी कि अगर हाना ने सॉन्ग के मरने का सच पुलिस को बताया तो वो हाना की बहन यानी सोयोंग के साथ भी वही करेंगे जो उन्होंने सॉन्ग के साथ किया था। और इसी वजह से हाना ने पुलिस से झूठ बोल दिया था कि उसे कुछ भी नहीं पता है। ये देखकर सोयोंग को बहुत बुरा लगता है और जब ये लोग वापस जा रहे होते हैं तो मिन को किसी की आवाज़ सुनाई पड़ती है और वो सोयोंग को दरवाजे के पार भेज देता है, यानी प्रेजेंट में। इधर प्रेजेंट में सू जिमिन को बताती है कि ये कर्स अभी भी पूरा नहीं हुआ है क्योंकि इस केस से जुड़ी आखिरी कड़ी अभी भी जिंदा है जो कि है हाना। और अब सू हाना को बचाने के लिए हॉस्पिटल जाती है। जब हॉस्पिटल में हम सॉन्ग की माँ यानी उस शमन को देखते हैं जो हाना को मारने आई थी ताकि उसकी बेटी वापस जिंदा हो सके। उधर पास्ट में मिन को उसका दोस्त मिलता है जो मिन से उसके साथ चलने के लिए कहता है, लेकिन मिन समझ गया था कि वो उसका दोस्त नहीं है। यहाँ हमें पता लगता है कि मिन का दोस्त उसकी वजह से मर गया था। और यहाँ सबसे बड़ा ट्विस्ट आता है जब उसका दोस्त मिन को बताता है कि मुयोंग मिन के ग्रैंडफादर हैं और मिन के पिता एक्सीडेंट में नहीं मरे थे जैसा कि मिन को बताया गया था। दरअसल मिन के पिता अपनी किस्मत से भाग गए थे और अब मिन की किस्मत मिन के पिता की तरह होगी, ये बात मोयोंग जानते थे, लेकिन वो डर गए थे। इसीलिए मोयोंग ने मिन के दोस्त यानी हुन को एक अनाथ आश्रम से गोद लिया जब तक कि मिन एडल्ट नहीं होता। और मोयोंग ने मिन के दोस्त को अपने ग्रैंडसन की तरह रखा और मिन के दोस्त को एज अ चार्म यूज किया गया ताकि मिन ईविल स्पिरिट से बचा रहे। और हम देखते हैं कि मिन का दोस्त दरअसल मिन का दोस्त नहीं था, वो वही ईविल था और ये बात मिन समझ गया था। और वो ईविल से कहता है कि सॉन्ग ने मिन को सब कुछ सच बता दिया है। और यहाँ एक और ट्विस्ट आता है जब हमें पता लगता है कि जब हाना छत से कूद गई थी तो ऐसा करने के लिए उस ईविल ने ही उसे उकसाया था और तब सॉन्ग ने हाना को बचाया था, इसीलिए हाना ऊपर से गिरने के बावजूद अभी भी जिंदा थी। और सॉन्ग ने मिन से ये भी कहा था कि मिन उसकी माँ को इस ईविल से बचाए। उधर हॉस्पिटल में वो शमन हाना को मारने की कोशिश करती है, तभी सू आके उसे रोकती है और तभी असली सॉन्ग की आत्मा वहाँ आती है जो अपनी माँ से रुकने के लिए कहती है, लेकिन उसकी माँ समझती है कि वो कोई डेविल है। तब सू उस शमन को रोकती है और कहती है कि वो उसी की बेटी है और शमन ने जिसे समन किया था दरअसल वो उसकी बेटी नहीं बल्कि एक डीमन था। और सॉन्ग की माँ उसके हाथ में वही ब्रेसलेट देखती है जो उन्होंने उसे पहनाया था। अब सॉन्ग यहाँ अपनी माँ से कहती है कि जब भी वो अगला जन्म लेगी वो अपनी माँ की ही बेटी बन के पैदा होना चाहती है और वो अपनी माँ को गले लगाती है और ये दोनों एक दूसरे को गले लग के रोते हैं, जिसके बाद सॉन्ग की आत्मा वहाँ से चली जाती है। और इधर पास्ट में वो ईविल अपने असली रूप में आता है और अभी तक जो भी हो रहा था वो यही ईविल कर रहा था। जब हम देखते हैं कि मिन के हाथ में वही छड़ी आती है जो कि मोयोंग के हाथ में थी और मरते वक्त वहां से गायब हो गई थी और अब वो मिन के हाथ में थी। अब मिन उस छड़ी से ईविल पे वार करता है और उसे खत्म कर देता है। इधर हॉस्पिटल में सॉन्ग की माँ को सारा सच पता चलने के बाद बहुत दुख होता है और उन्हीं की वजह से स्कूल के बच्चों की जान चली गई। वो भागती हुई खिड़की की तरफ जाती हैं और खिड़की से कूद के अपनी जान दे देती हैं। जिसके बाद हम देखते हैं कि सोयोंग और मिन दोनों ही प्रेजेंट में वापस लौट आते हैं और सोयोंग मिन को गले लगाती है और उसे थैंक यू कहती है उसे बचाने के लिए, और मिन जिमिन को थैंक यू कहता है क्योंकि वो उसी की वजह से वापस आ पाया। अब यहाँ सोयोंग को हॉस्पिटल से कॉल आता है और हमें पता चलता है कि हाना अपने होश में आ चुकी है और हम जी ही उनको भी सही सलामत देखते हैं। जिसके बाद हम देखते हैं कि मिन जिमिन को एक कैंडी बॉक्स देता है जिसे वो पसंद करता है और ये मूवी यहीं एंड हो जाती है। तो दोस्तों ये था मेरा movie explanation Korean horror movie The Labyrinth को लेकर। अगर अभी भी आपका कोई सवाल है तो आप मुझसे comment सेक्शन में पूछ सकते हैं। मैं मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिए। Stay safe, keep hunting, lots of love.